नमस्कार शाम के 6 बच गए हैं वक्त हो चुका है लोकतंत्र का इस पक्त आप टाइम जॉन अब भारत के साथ हैं मेरा नाम अंकित्यागी और हम सीधे आपके पास लाइव आ रहे हैं बनारस के वारणसी के असी घाट से शाम को दिन की तीखी धूप जेलने के बाद अब शाम से कम बनारस में हरे के मन में जो चर्चा है वो यही है कि सुप्रीम कोट ने आज जो हुआ उसके बाद ज्यानड़ापी का जो पूरा मामला है उसका क्या होने वाला है सुप्रीम कोट में आज बहुत एहम दिन था तीन बजे से जब सुनवाई होनी थी सब्हेले ही सब की टक्टकी वहीं पर लगी हुई थी सुप्रीम कोट ने कुछ बड़ी एहम बाते कही ऑप अँदर में मूटे मूटे तौर पर सुप्रीम कोर्ट ने इस बात को दोरा उसको एंफिसाइज किया उसके ओपर जोर दिया कि हम चाते हैं कि शांती का महल बना रहे साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट ने जो मुस्लिम पक्ष की पेटिशन थी कि किसी भी तरीके का उस पर स्टे लगा दिया जाए उस पर टिपपनी तो नहीं कही लेकिन एक बहुत एहम फैसला देते हुए जो ट्राइल जज्ज थे यानि कि जो सिविल जज्ज थे जो इस मामले को सुन रहे थे जस्टिस दिवाकर और लगातार एक के बाद एक उनके फैसले इस पर आ रहे थे कई महतुकून पेटेशन उनके सामने अब सोमवार को होने वाली थीम उनको इस केस से हटा दिया गया है सुप्रीम कोट ने कहा कि ये बहुत ही संवेदनशील मामला है और इस पर डिस्ट्रिक जज जिनको 20-30 साल का एक्सपीरियंस है उनको इसको सुनने की आब शक्ता है तो ये भी आप डिस्ट्रिक जज तै करेंगे और आगे इस केस में जो भी होगा वो डिस्ट्रिक जज तै करेंगे उसके बाद फिर आगे की कारवाई हाई कोट और सुप्रीम कोट तक पहुंचे की तो क्या क्युछ रहा आज सुप्रीम कोट में और उसके माइने क्या है हमारी इस रिपोर्ट में देखिए इस पैसले का दूसरा पहलू यह है कि मुस्लिम पक्ष की यथा इस्तिती बनाए रखने की मांग नहीं मानी गई और अब वारानसी जिला अदालत मामले की सुनवाई करेगा सबसे पहली बात यह कही है कि इस मेंटर का जो ट्रायल है वो डिस्तित जजज वारानसी करेंगे ठीक है सिवल ज़सरी बात जो सुप्रिंग कोट का इंटरिम ओर तरह 17 में का जो एरिया सील किया गया जहां पर शिवलिंग पाये वो बरकरार रहेगा वजू के लिए अरेंज् सुनवाई के दोरान सुप्रीम कोर्ट ने तीन बड़ी बाते कही पहली वारानसी कोर्ट का 17 माई का फैसला बना रहेगा यानि शूलिंग जहां मिला है वो एरिया सील रहेगा दूसरी बात ये कि वजू के लिए डियम वैकल्पिक इंतजाम करेंगे और तीसरा फैसला ये कि वारानसी जिला जज को केस ट्रांसफर कर दिया गया है यानि सिविल जज रवी कुमार दिवाकर अभी इस केस की सुनुवाई नहीं करेंगे सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हम ट्रायल कोर्ट को चलने से नहीं रोक सकते शांती बनाए रखने के लिए सम्विधान में एक धाचा बनाया गया है जस्टिस चंदर चूर्ण ने कहा कि निचली अदालत को निर्देश देने की बजाए हमें संतुलन बनाना चाहिए यानि निचली अदालत मामले पर सुनुवाई जारी रखेगी हालकि इस फैसले तक पहुँचने में सुप्रिम कोर्ट में जो दलील दी गई वो दिल्चस्प है हिंदू पक्ष ने कहा मस्जित के पूरे इलाके पर औरंग जेब के समय कबजा हुआ पूरा इलाका आदी विशेश्वर नाद का है इसे खाली कराया जाए मस्जित के अंदर मंदिर के कई सबूत मिले है इसे देखा जाना चाहिए इस पर मुस्लिम पक्ष ने कहा ऐसी आजका सुविकार नहीं की जानी चाहिए हमें वुजू की अनुमती नहीं है पूरे इलाके को सील कर दिया कोल्ड कमिशनर की रिपोल definitely leak की जा रही है बाथ के दौरान जैसी खबरे लीख होने की बात निकली सुप्रीम कोल्ड ने इस पर कड़ी टिपड़ी कर अपनी नराजगी जाहिर की कोल्ड ने कहा कि आयोक की रिपोल लीख नहीं होनी चाहिए और केवल नयाया धीश के समक्ष पेश की जानी चाहिए रिपोर्ट कोर्ट में जमा करनी चाहिए थी कोर्ट को इसे खोलना चाहिए था हमें जमीन पर संतुलन और शांती की भावना बनाए रखने की जरूरत है एक तरह से हीलिंग टच की जरूरत है हम इस देश में संतुलन की भावना को बनाए रखने के लिए एक संयुक्त मिशन पर है मुझे लगता है कि हलाकि सुप्रिम कोर्ट के तरफ से जब ये कंसेडर किया जाता और ये कहा जाता है कि इसमें सुधार की गुंजाई सो सकती है और वही वह स्पेस है जिसको लेकर लगतार हिंदु पक्ष के तरफ से दावे किये जा रहे है मुसलिम पक्ष के वकील एहमदी ने कोर्ट में कहा कि पूजा इस्थल के धार्मिक चरित्र को बदलने पर स्पष्ट रूप से रोक है आयोग का गठन क्यों किया गया था ये देखना था कि वहाँ क्या था यानि मुसलिम पक्ष 1991 के कानूर को आधार बना कर या था इस्थिती बनाए रखने की मांग कर रहा था इस पर सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि किसी इस्थान के धार्मिक चरित्र का पता लगाना वर्जित नहीं है बहराल अब ये साफ हो गया कि ग्यान वापी पर वारानसी कोर्ट सुनवाई करेगा यानि मस्जिद और मंदिर की कानूनी लड़ाई शुरू हो गई है अमित कुमार, रवी कांतराई, जोती मिश्रा के साथ आशुतो शिसिंग, टाइमस नौ नो भार तो ये एक लंबी प्रक्रिया अब शुरू हो जाएगी, इसमें जो भी प्रतिवादी है, जिनके साथ, जिनको अपने जो भी अबजेक्शन्स हैं, अब उनको रखने होंगे डिस्ट्रिक्ट जज्ज के सामने आज, क्योंकि जुम्मे की नमाज थी, उसको लेकर खासी तयारियां सुरक्षा की की गई थी, बार बार लग रहा था कि जो कोट का ओर्डर है, उसमें या वजू के लिए जो परिशानिया होंगी, ऐसा नहों कि कुछ लॉइन ओर्डर की समस्या शुरू हो जाए, साथी आशंका जताई जा रहे थी, मस्जिद में कितने लोग आ जाएंगे वहाँ पर, इस पे जो अंजुमन इंतजामिया कमिटी है, जो मस्जिद को देखती है, उसने पहले ही एक अपील दायर करी थी, और कहा था कि कम से कम लोग आएं, पर ऐसा हुआ नहीं, हम आज वहाँ पर आप लोग अंदर ना जाएं, थोड़ी तीखी नोग जोग प्रशासन और लोगों के बीच में जरूर हुई, लेकिन जो मस्जिद कमिटी थी, उनके समझाने पर और पुलीस और प्रशासन के शांती पूरवक काम लेने से कोई भी स्थिती हाथ से नहीं निकली, दोपहर की तप्ती गर्मी में किस तरीके से आज गेट नंबर चार जहां जो कॉमन एंटरेंस है, मस्जिद का और काशी कोरिडोर का वहाँ पर क्या-क्या हुआ, इस रिपोर्ट में देखिए। इसलबात की जो पहले सिवलिंग जो वहाँ निकल गया हुआ है, उसी के काराण ही इतना भीड हो रहा है, उलोग भी दिखाना शेया रहे हैं कि मतलब कि हम भी कम नहीं हैं, हम भी हैं तोड़ा बहुत ज्यानवापी मस्जित के सामने पुलिस मुनादी कर रही है, मस्जित में आने की हड़बडी न करें, ठकका मुक्की से बचें ज्यानवापी की तरफ बढ़ते मुस्लिम समुदाई की भीड को पुलिस लगातार वापस लोटाती रही, इलाके की किले बंदी कर दी गई थी, भीड पर भारी संख्या में पुलिस बल का वहरा था, लेकिन इसके बावजूद भीड आती रही और मौके पर तैनाद पुलि ज्यानवापी मस्जिद में जुमे की नमाज को लेकर भारी भीड उमर आई थी, भीड इतनी थी कि पुलिस मुनादी करने लगी, मस्जिद के कर्मचारी नो इंट्री का बोल लेकर खड़े हो गए, इसके बाद कुछ नमाजी लोटने लगे तो कुछ अंदर जाने की जिद करने लगे. जुमे की नमाज के लिए भारी भीड उमर गई, पहले वहाँ 40 लोगों के नमाज पढ़ने की जानकारी थी, लेकिन बताया गया कि 600 से ज्यादा नमाजी मस्जिद पहुँच गए, भीड इतनी बढ़ गई कि पुलिस को हरकत में आना पड़ा और नमाजियों को वापस कमिटी के जो एक जादा से हैं, वो अनाउंसमेंट कर रहे हैं कि मस्जिद फुल हो चुका है, आप देखे यहां पर बड़ी तादाद में जो मुस्लिम भाई हैं, वो यहां पर इकठा हो गए हैं और मस्जिद में यानि की जगए वो फुल हो पास में जो हमारी मस्जिद है तो आप सुनचे के लिए हैं, तो अब जो के बहुत गर्मी भी है, उड़े बच्चे सब लोग हैं, इसलिए सबकी सुईदा को देखते हुए, आज पास भी बहुत सारी मस्जिदें हैं, कहीं पर भी नमादाता की जा सकती है, सबकी सेक्योरिटी के लिए, सबकी सहूलत के मस्जिद के कर्मचारी और प्रशासन अपील कर रहा है, पास के दूसरे मस्जिद में चले जाएं, या फिर घर पर ही नमाज अदा कर लें मुस्लिम भाई जितने हैं, इन्हें लाइन में पूरे डिसिप्लिन के साथ अंदर भेजा जा रहा है, ताकि दूसरी जगे ये नमाज अता कर सके, और माहौल को नियमे कंट्रोल में रखने की पूरी कोशिश की जा रही है, काफी बड़ी तादाद में लोग यहां पर जिला प्रशासन ने ज्यान वापी मस्जिद की इंतिजामिया कमेटी से पहले ही जुमे के दिन शांती पूरुवक नमाज अदा कराने में सहयोग की अपील की थी, प्रशासन ने आगाह किया था कि कोई भीव्यक्ती सील और प्रतिबंधित क्षेत्र में प्रवेश करने का क अच्छी बात ये रही कि जिला और मस्जिद प्रशासन के फैसले का नमाजियों ने पालन किया, कोई गडबड़ी नहीं हुई, इस बात का खास खयाल रखा जा रहा था कि कोई भड़काओ बयान न दे बात होती है तो फिर बढ़ जाती है, और ऐसा कुछ नहीं है, सब लोग यहां बहुत अमन शांती से रहने वाले हैं, कोई कोई दिक्कत नहीं, आप देख लेजेए, यहां पर आप देखी रहों कि सब लोग मिल जूल के रहते हैं, मनारस मिल जूल के चलता है, ऐसे कुछ य फैलाने की कोशिश कर रहे हैं, जोती मिश्रा और अमित कुमार के साथ रवी कांतराए, वाराल असी, टाइम्सनाव, नोभारत की का रेड का आज सामना करना पड़ा, यह एक SSC पेपर जो केस था, उसके वहां पर लालू परसाद यादव और उनकी घर पे रेड हुई, इसको लेकर अब राजनीती की तलवारे जो हैं, वो खिच गई हैं, आरजीडी कहता है कि तोता जो है, जानि कि CBI एक बार फिर से अपने काम पर अपने आकाओ के इशारे पर आ चुका है, वहीं बीजेपी ने हमला करते हुए कहा कि पहले से ही इन पे करप्शन के बड़े चार्जिस हैं और कानून अपना काम कर रहा है, इस बीच एक बड़ा विज्वर भी सामने आया, तेज परताब यादव अराम से ब अपनी जमीन दो और नौकरी लो आरोप है कि रेल मंत्री रहते हुए लालू यादो ने यही फॉर्मूला अपना लिया था जो अब उनके गले की फांस बन गई है, जिसे लेकर सीबियाई की टीम शुक्रवार की सुबह सुबह दिल्ली से लेकर बिहार तक तलाशी लेने और पूछताज करने में जुट गई, धंटों तक लालू यादव और उनके रिष्टदार के कई ठिकानों पर ये सब चलता र जारी हुई, एक टीम गुपाल गंज गई, लालू की बहन के घर जाकर छापे मारी की, मतलब कुल 17 ठिकानों पर ये सब घंटों तक चलता रहा, दरसल नौकरी लोग जमीन दो मामले में, सीबियाई ने 18 मई को बिलकुल नया मामला धर्ज किया है, जिसमें लालू यादों क लिखे दिया इनके नाम पर, तो अलग-अलग तरीका इन्होंने अपनाय था कंपरियों के माध्यम से, गिफ्ट के माध्यम से, किसी अन्य माध्यम से, और इन्होंने इत्तीं बड़ी संपत्ति कठा कर लिया। एक तरफ छापे मारी हुई, दूसरी तरफ बीजेपी ने फिर से लालू के खिलाफ मोचा खोल दिया हलांकि आरजेडी ने इस पूरे मामले को कसकत पकड़ लिया है कारेकरताओं ने पटना में प्रदर्शन किया, इसके बाद शुरू हुआ सियासी पलटवार का खेल आरजेडी ने कहा, ये सब बीजेपी का डर है आरजेडी जिस जोर के साथ इस बात को हवा दे रही है उसके पीछे का खेल बिहार की राजनीती में पिछले कुछ दिनों में हुई दावत और बैठकों के साथ ही शुरू हो गई थी जिसमें नितीश कुमार और टेजस्वी यादव के करीब आने से एक नई सियासी चर्चा शुरू हुई हलाकि ना तो खुल कर इस पर नितीश बोले ना ही तेजस्वी बोले लेकिन अब CBI की छापे मारी को आरजेडी ने पूरी तरह से सियासी बना दिया है इस उठा पटक के बीच तेजस्वी यादव लंदन में है जेल से आने के बाद बेटी मिसा भारती के साथ लालू खुद दिल्ली में हैं, जबकि तेज प्रताप के साथ रावडी पटना में हैं। अब CBI की कारवाई ने बिहार की राजिनिती में नई और आरपार वाली सियासी लड़ाई का मौका दे दिया है। जिसके बाद आरजेटी इस बात पर ज्यादा जोर दे रही है कि लालू के जेल से बाहर आने पर बीजेपी फिर से डरी हुई है। जारखंड के मुख्यमंत्री हेमंच सोरेन जो है आई-एस ऑफिसर पूजा सिंगल जो वहाँ पर उनकी खानन्स अचिव थी उनको लेकर जिसको इनफोस्मेंट डिरेक्टरेट की वहाँ पर उनकी खिलाफ जाच भी चल रही है। की गिरिफ्ट में आई हुई पूजा सिंगल के बाद हेमंच सोरेन के दरवाजे तक उनके तार पहुंचते नजर आ रहे हैं। अब इनफोस्मेंट डिरेक्टरेट दोनों उनके निशाने पर हैं पूजा सिंगल को पहले गिरिफ्टार कर लिया गया है। और साथी साथ इसके पक्के सबूत इंफोस्मेंट डिरेक्टरेट को मिले हैं। उन्होंने ये भी कहा कि जाहरकंड हाई कोर्ट से एडी ने सील बंद लिफाफे में एक रिपोर्ट मांगी गई है। इडी चाहता है कि वो किसी ना किसी तरीके से हेमन सुरेन से भी पूछताच कर पाए। के आरोप भी उन पर लग रहे हैं। जाहरकंड हाई कोर्ट ने सभी 28 कंप्रियों की जाच के आदेश दिये हैं। जिसमें हुमिन सुरेन और उनके भाई वसन सुरेन का निवेश है। साथी साथ अब इस मामले को जाहरकंड हाई कोर्ट में सौपी गई इडी की रिपोर्ट जो है। उसमें हेमन सुरेन के नाम पर खानन पट्टा अवंटित करने में निलंबित खानन सचिफ पूजा सिंगल की भूमिकाव की बात कर रही हैं। के कारण हेमन सुरेन के दर्वाजे तक मुश्किले पहुँच सकती हैं। चलिए अब बात करते हैं ऐसे दो नेताओ की जिसमें से एक को कोट से बेल मिल गई, दूसरे को जेल जाना पड़ा। सुप्रीम कोट के ज्यान व्यापी के फैसले पर असदुदीन ओवेसी जुन्होंने पिछली बार अपनी नाखुशी जाहर करी थी, वो इस वक्त कुछ बोल रहे हैं। सीधे आपको इस लाइप प्रेस कॉन्फरेंस में लिए चलते हैं। रहे हैं। which happened in 1968. Thirdly, there are many issues wherein the RSS and the BJP claims that at one point of time, the masjids were not masjids. Coming to today's judgment, Supreme Court, as you must have heard, Supreme Court now has directed that the District Magistrate will listen to this case. the Supreme Court has also said that the 7-11 will be heard on priority and in that way the Supreme Court by transferring to district magistrate because the lower court honorable judge was listening to one side of what the petitioners were coming and telling him thirdly the Supreme Court has said has directed to the district magistrate of Varanasi that wazoo arrangement should be made in the earlier order of May 16 the Supreme Court has said that whatever is the religious observance should be allowed in a pond if water is there the Muslims do abolition and wazoo to perform the namaz the Supreme Court have said that allow the religious observance but it is very very unfortunate that the local district magistrate is completely collaborating with the petitioners if the Supreme Court have said allow the religious observance and religious observance includes doing abolition and wazoo so today's order also the Supreme Court have said that's all that's all that's all अब ही भी उनको लगता है कि संदग गीरे में है पर इस बात की उम्मीद है कि कोड ने जो फैस्ता दिया है अब जिसके कोड में जो सुनवाई होगी उस मामले में में अपको बता रहा था कि दो नेताओं की बात एक नवजोत सिंग सिद्धू जो 1998 में एक जो उनका गुस्से में किसी से लडाई हो गए थी पार्किंग को लेकर उस मामले में उन्हें एक साल की सजा दी गए उस सजा के लिए उन्हें कोट में सरेंडर करना था जेल पर सरेंडर करना था अभी शेक मनु सिंग भी तक तक तसे नवजोत सिंग सिद्धू पिधान मंतरी और बीजेपे के खिलाफ पूरा एक मोर्चा निकाल रहे थे महंगाई को लेकर आज जैसी ही उनके पास ये शाम तक खबर आई तो उनकी तविए खराब हो गई पर इन सब के बीच नवजोत सिंग सिद्धू ने आज पटियाला जेल में जाकर सेरिंडर किया है उनको मेडिकल जाच कराने के लिए भी ले जाए गया और अब एक साल की सजा उनकी शुरू हो गई वहीं दूसरी और समाजबादी पार्टी के कदावर नेता बड़े नेता आजम खान को आज कई मही नों जेल बिताने के बाद कल सुप्रीम कोट ने जो उने जमानत दी थी उसके बाद वो आज जेल से बाहर निकले उनके भारी समर्थक बहुत सारे समर्थक उनसे मिलने के लिए पहुँचे शिपाल सिंग्यादब भी पहुँचे कुछ समर्थकों को मिलकर वो थोड़े भावुक भी हुए पर आजम खान के उपर अभी भी एक ऐसा केस है जिसमें उनके लिए बेल जो लोवर कोट है उससे मिलना बचा है अगर उसमें बेल नहीं मिला तो वो फिर से वापस जेल जा सकती आजम खान की पूरी कहानी रिहाई जेल से लेकर रिहाई तक इस रिपोर्ट 27 महीने के बाद आजम खान जेल से बाहर जब आए तो समर्थकों का वही शोर था वही जोर था आजम के दिल में दर्द का समदर तो रहा होगा लेकिन इस जोर और शोर को देखकर उनका दर्द कुछ कम भी जरूर हुआ होगा महीनों बाद जेल से मिली आजादी पर आजम भवुक हो गए सफ़ेद कुर्टा पैजामा, आखों पर काला चश्मा, रंगे हुए बाल आजम जैसे ही जेल से बाहर निकले तो उसी अंदाज में दिखने की कोशिश की जैसा की वो अमूमन रहते हैं आजम को घर लाने के लिए उनके दोनों बेटे सीतापूर जेल पहुँचे थे वहीं मीडिया से बात की, कहा इस खुशी का कोई ठीकाना नहीं है सुप्रीम कोड के फैसले को किस तरह देखते हैं? सर खुशी है आपको? बिल्गल बहुत बहुत खुशी है आजम खान के जेल से निकलने की खबर पर खुश शुपाल यादो भी लखनव से सीतापूर गए फिर आजम को गले लगाया, उन्हें दोस्त बताया, मीडिया के सामने तस्वीरें भी किचवाई इसके बाद भी मेल मुलाकात का दौर जारी रहा, फिर आजम अपने समर्थकों के साथ रामपूर के लिए निकल गए गुरुवार को जब आजम को जमानत मिली थी, तो अखिलेश ने कोई ट्वीट नहीं किया लेकिन उनके जेल से बाहर आने पर फीट के जर्ये ही एक संदेश दिया और लिखा विल्कम मिस्टर खान, आजम खान जी के जमानत पर रहा होने पर हार्दिक स्वागत पुरा एत्बार है कि वो अन्य सभी जूटे मामले मुकदमों में बाईज़त बरी होंगे, जूट के लम्हे होते हैं, सद्या नहीं आजम खान पर एक दो नहीं कुल 89 मामले दर्ज किये गए थे और फिर एक एक करके उनके सामने मुसीबतों का पहार खड़ा किया गया था 814 दिन के बाद जेल से निकले हैं आजम खान, सभी 89 मामलों में जमानत मिल गई है आजम खान पर जिस तरह के मुकदमे दर्ज थे, ये कुई राजस सरकार के द्वारा पॉलिटिकल वेंडेटा के आधार पर दर्ज किया के मुकदमे नहीं थे ये मुकदमे पीडितों की और से, गरीबों की और से, उनकी और से दर्ज कराए गए थे, जिन पर अत्याचार किया था आजम खान ने, सत्ता में रहते हुए आज आजम खान की जमानत हुई है जमानत का मतलब यह नहीं होता है कि उनको दोस्मुक्त मान लिया गया है उनके अपराजों के उनके माफी मिल गई है आजम खान को सजा मिलकर के रहेगी ट्रायल कोट जब अपना ट्रायल पुड़ा करेगी तो आजम खान के लिए सजा मुकर और ये नाराजगी अब आगे बढ़ी तो समाजवादी पार्टी और अकलेश दोनों के लिए दिक्कतें बढ़ जाएंगी वेरो रिपोर्ट टाइमस नाव नो भारत अब वक्त हो चुका है हमारी स्पेशल रिपोर्ट का स्पेशल रिपोर्ट में आज बात करेंगे 1991 के वर्शिप आक्ट की जी हां सुप्रीम कोट ने टिपपनी जरूर की कि क्यारेक्टर चेंज करने की बात नहीं है पर उसका क्यारेक्टर है क्या मंदिर या मस्जिद इस पर कोई रोक टोक नहीं लगाता है 1991 का वर्शिप आग वो सबसे एहम होगा तो क्या ये एक बड़े एक कोट में जिस तरह से बात हुई कि एक देश के अंदर जिस तरीके के हमारे देश के अंदर विभाजन है ऐसा एक्ट जरूरी है जिससे कि हर रोज कोई नया विवाद ना खड़ा हो इतिहास को इतिहास मेहने दिया जाए या फिर जो एक कम्यून क्या कहते हैं जनता दोनों जगाज की उनकी क्या राय है इस पर देखिए हमारी विशेश रिपोर्टर अधार मारे लक्षी आज आप नहीं गैट अप क्यों भारं किया है नंडी जैसे मिल ले विए मंदिर है बिलकुल मंदिर मस्जिद होई नहीं सकता मिल बैट के कानूनी तरीके से जो कोर्ट प्रोसीजर है लिट दे कोर्ट डिसाइब आप लोग आज पास के मस्जिदों में नमाद आता है पुर ले वारांसी की घ्यान वापी से मधुरा की शाही इदगा देश में आज बस इन दोनों की चर्चा है जिला अदालत से लेकर हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट तक बहस इस बात की हो रही है कि 1991 के वर्शिप कानून के दाइरे में ये दोनों धर्मिस्थान आते हैं या नहीं काशी से लेकर मधुरा तक की खबरों पर लगातार अपडेट दे रहा है यहां तक की शो में दिखाए गए कंटेंट को आधार बनाकर हिंदू पक्ष की ओर से मधुरा की आदालत में याचिका भी लगाई जा चुकी चौक चौपालों से लेकर छोटी से बड़ी समाम कोट के चहरी में इस बात पर बहस छड़ी हुई है कि क्या 1991 का प्रेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट का अब कोई मतलब है या इसमें बदलाव की ज़रूरत कि बात साल 1991 की है देश में राममंदी रांदोलन अपने पूरे चरम पर था उस वक्त केंद्र में नर्सिंगा राव की सरकार थी लोगतंत्र के इसी मंदिर संसद्धौन में पास हुआ उस वक्त का एक कानून आज चर्चा का विशय बना हुआ है वो कानून था प्लेसव वार्शिप के एक 1991 उस कानून में ये साफ कहा गया था कि 15 अगस्त 1947 से पहले देश के किसी भी धार्मिक अस्थल पर जिस धर्म के उपासक पूजा करते हैं उसमें कोई चेड़ चार या बदलाव नहीं किया जाएगा उसमें अगर किसी ने बदलाव करने की कोशिश की तो उसे जेल भेज आजा सकता है आज एक बार फिर वो कानून ग्यानबापी मस्जिद के मामले पर चर्चा का बिशय बना हुआ है दरसल 1991 के दौरान राम मंदिर मुद्दा काफी जोरों पर था देश में रत्यात्रा निकाली जा रही थी राम मंदिर आंदोरन के बढ़ते प्रभाव के चलते अयोध्या के साथ कई और मंदिर मस्जिद विवाद उठने लगी थी इससे पहले 1984 में एक धर्म संसक के दौरान अयोध्या मतुरा काशी पर दावा करने की मांगी गई इन्ही मुद्दो को लेकर नरसीमाराव सरकार पर जब दबाव बढ़ने लगा तो इस कानून को लाया गया लेकिन अब जब देश में काशी मतुरा का मुद्दा गर्म है तो तथा कतिस सेकुलर के जंडा बर्दार अब इसी कानून का सहारा ले रहे हैं वो चैलेंज हुआ है आप क्यों उसको नाम दे रहे हैं सचतरा का अरे फवारा है और बगएर मुस्लिम पश्क को सुने लोर कोट ने बगएर सर्वे कमिश्टर की रिपोर्ट आये बगएर मुसलमानों को मौका दिये सुने कि आपने और पास कर दिया कम्प्लीटली अन्फ जाते हैं उसको भूंट है बिल्कुल घलत है यह आज आज निकले एक मुद्ध हो गई शाहियत के दोर में यह बना था उस वह तो शिबलिंग क्यों लगाते इसमें मुसलमान क्यों लगाएगा अपनी मजड़िद में शिबलिंग क्यों लगाएगा कोई नो कोशिन यह फूंक बिलकुल यह यह कहकर हालाश बिगाडने की जो कोशिच की जा रही है यह मुनाइब नहीं है यह मुलकी पालिशी के खलाफ है हमारे मुल्की पालेसी बारहल खानून और उससे खानून से चलती है और इमानदारी से अगर दो चीज़े मुल्क में नहीं है तो फिर मुल्क चलेगा किसे अगर क्यानवापी मस्जिद के फाउंटेन को शिवलिंग मान लिया गया तो ये मान लिया जाएगा पूरी दुनिया ये जान जाएगी कि हिंदुस्तान की हकूमत, हिंदुस्तान की अदालत, हिंदुस्तान की तमाम ये ताकते जो हैं फुली बेइमान है, फुली बेइमानी कर रही है उवैसी बर्क और रजा सहाब का तर्क तो आपने सुना लेकिन इन्हें ये सबूत नजर क्यों नहीं आ रहे हैं जो ग्यानवापी से लेकर शाही इदगाह की इमारतों पर साफ दिख रहे हैं ग्यानवापी की भीतरी दिवारों की ये तस्वीर है ताखे में शिबलिंग है दिवारों पर ऐसी कराकृती हैं जिन में हिंदू स्थापत्य साफ दिखाई देता है वहीं मत्रों में शाही इदगाह की दिवारों पर दिख रहे शेशनाप का चिन क्या कहता है शाही ईदगाह मस्जिद में मंदिर की तरह दिखरा खंबा किस सबूत की और इशारा कर रहा है ग्यान वापी से लेकर शाही ईदगाह तक एतिहासिक सबूत इस बात की तस्दीक कर रहे हैं कि यहां पहले क्या था और आज क्या है लेकिन जो लोग प्रेसेस और वर्शिप एक्ट का हवाला दे कर ज्यान वापी और शाही ईदगाह में मिल रहे सबूतों का बचाव कर रहे हैं उन्हें इसी कानून की धारा दो, तीन और चार पर भी गौर करना चाहिए हिंदू पक्ष की और से इन्ही धाराओं को कोट में चुनाती दी गई है इसमें विशेश रूप से वर्शिप एक्ट का सेक्शन 4 का सब सेक्शन 3 कहता है जो प्राचीन और एतिहासिक जगहें हैं, उन पर ये कानून लागू नहीं होगा मतलब साफ है कि अगर कोई जगह जिसका एतिहासिक महत्व है उसे प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट के तहट नहीं लाया जाएगा मकसद ये था कि भारती पुरातातो सर्वेक्षन जानी एसाई इसे एंशिंट मॉर्इमेंट एंड आर्केलोजिकल साइट एंड रिमेंस एक्ट 1958 के तहट अपने संरक्षर में लेकर संरक्षित करेगा सुप्रीम कोर्ट में जारी सुनवाई में भी वर्शिप एक्ट 1991 का दिक्रा आया कोर्ट ने मुस्लिम पक्ष के वकील से कहा हम आपके पक्ष में ही सुझाव रख रहे हैं अगर 1991 के कानून के तहट केस की वैदिता तैकी जाएगी फिर मुश्किल हो आम भाशा में समझें तो ऐसी जगों को मंदिर मस्जित की जगा एतिहासिक धरोहर के रूप में देखा जाएगा ऐसे में कोई भी इमारत जिसको बने वे सौ साल से ज़ादा का वक्त हो चुका हो और उसका एतिहासिक महत भी हो उसे एसाई यानि की पुरात तत्व सर्वेक्षन विभाग संरक्षित कर सकता है इस नियम के हिसाब से कानून के कुछ जानकारों का मानना है कि मथुरा और काशी के मंदिर के मामली इस कानून से बाहर हो जाती है अगर मुसल्मान भाईयों को यह लगता है आँखों से देखने पर लगता है कि भोले नाथ मौजूद है नंदी जी भोले नाथ की तरफ देख रहे हैं तो इस ढेश में एक नई शुरुवात करते हुए बाहीचारे को काईम करते हुए बिना कानून, बिना कोट कचिएरी के ही मुसल्मान भाईयों को ये जगा हिंदू भाईयों को सौब देनी चाहिए होने के लिए ये जरूरी नहीं कि छत हो, दिवाल हो, ढाचा हो लेकिन मस्जिद होने के लिए ये कर्डिसन जरूरी है जमीन अपनी हो, जमीन खरीदी गई हो, जमीन किसी नगी डोनेट किया हो और मसJद की पहली इंट मसJद के नाम पे रखी गई हो, किसी और structure नहोँ कानून में खामिया है, तो सरकार को राइट है कि उसको खामिया को पूरी कर दे और यदि उसको एक्जामीन करना तो जो Constitutional Court है वो उसको एक्जामीन करें हमारे अभारत वर्ष में दो Constitutional Court है एक High Court है एक Supreme Court है तो High Court और Supreme Court में यदि उसकानून को कोई चेलेंज करता है तो Court उसको Merits पर एक्जामीन करेगे अब आप सोच रहे होंगे कि जिस वर्षिप एक्ट की वज़े से काशी मतुरा में पेच फसा है उच पेच से आयोध्या कैसे बच निकला तो यहां हम आपको बता दें कि जब ये कानून बना था तब आयोध्या को इससे अलग रखा गया था इसके पीछे दलील ये थी कि चुकि ये मामला पहले से ही कोट में है ऐसे में इसे कानून से अलग रखा गया ऐसे में अब ये सवाल उट रहे हैं कि जब ग्यानवापी का मुद्दा भी 1991 में ही कोट में पहुँचा था तो इस पर कानून कैसे लागू हो रहा है 9 दिसंबर 1991 को संसद में बीजेपी संसद उमा भारती ने वर्षिप कानून के खिलाफ संसद में कहा था 1947 की यथा इस्तिती बरकरार रखकर आप तुष्टी करण की नीती अपना रहे हो गाउं में बैल गाडी के मालिक बैल की पीट पर घाव बना कर रखते हैं जब वो अपनी बैल गाडी को तेज दोडाना चाहते हैं तो वो घाव कुरे देते हैं इसी तरह ये विवाद भारत माता पर घाव और गुलामी के निशान है जब तक बनारस में ग्यानवापी अपने मौजूदा सवरूप में रहती है ये हमें औरंग जेब के जुल्मों की याद दिलाती रहेगी लेकिन जिस वर्शिप एक्ट पर विवाद है उस कानून से हिंदू हो या मुसल्मान कितना इत्तफाक रखते हैं इस कानून की पीजीदियों को कितना समझते हैं इसे जानने के लिए टाइम्स नाव नवभारत के रिपोर्टर्स ने देश के अलग अलग शहरों में लोगों से बात कि उसको बैठके मसले को अलकिया जाए और इसको कानून को नहीं टाना चाहिए देखना चाहिए बदल दिया तो वो तो गलत किया तो फिर से उसको उसी जगा पर वैशाही मंदिर भविनिर्वान मंदिर का होना चाहिए और यह खास तबके के लोग हैं जो कुछ न कुछ ऐसी चीज़ें पैदा करते हैं जिस से हिंदू और मुस्लिम वाली बात आ जाए और मस्जीद और मंदिर वाली बात आ जाए लेकिन यह है तो धर्म जो भी जिसका भी हो किसी का भी हो लेकिन धर्म में कभी भी ऐसा बात बात नहीं होना चाहिए कैसे होना चाहिए है कर दिया गया है मुर्तियों को फैंक दिया गया है खंडित कर दिया गया है और वहां यह उस देश को सुधार के बदले उसे और इश्डिय कर देना कि नहीं जो उन्होंने किया वही सही है यह कानून घलत है आप भारत में सोहार्द का वातावरन बना के रखिए और जो मंदीर प्रांगण कासी में है ओ भगवान विशस्षवर ओ भगवान कासी विश्वनात की मंदीर है और यह सत्य है बनारस अति प्राचीन कालीन यह नगर है भारत कोई या सनातन कोई या बनारस 1947 के बाद या जानवापी और शाही इदगाह को लेकर भले ही चंद दशक पहले मामला कोट में गया हूँ लेकिन लड़ाई सेक्रों सालों से लड़ी जा रही है इसलिए इस मामले पर फैसला होना भी जरूरी है और बेरो रिपोर्ट टाइम्स नाव नवभार और अब बात करते हैं एक दर्तनाक हादसे की यह हादसा जम्मू शिनगर हाईवे पे एक निर्मानधी टनल में हुआ जिसमें कई मजदूरों के दबे होने की अभी भी आशंका है लगातार रेस्क्यू उपरेशन चल रहे हैं सिक्यूरिटी फोर्सिस जानी की जो वहाँ पर बी आरो जो बॉर्डर रोड और्गनाईजेशन है साथी साथ सेना के लोग लगे हुए हैं एंडियारफ के लोग लगे हुए हैं लेकिन एक बड़ा सवाल इस बात पर उठता है कि अगर दरार की इस टनल में पहले से जानकारी थी तो मजदूरों को वहाँ पर काम करने के लिए क्यूं भेजा गया कौन जिम्मेदारी लेगा इस बड़ी लापरवाही की जम्मू श्रीनगर नेजनाड हाईवे पर खूनी नाले के पास परवादी और सबाही का मंदर धूल, खुबार, पत्थर और मल्मों के वीच खसी बसे लिए निर्माना धीन टनल के धसने से नौ से दस मजदूरों के अंदर फसे होने की ख़बर है कोई नहीं जानता उनके साथ क्या हुआ है जहां पर खड़ा हो इस इलाके को मकरकोट कहते हैं और खूनी नाला भी कहते हैं हाथसा गुरौार रात करीब ग्यारा बजे राम बंद जिले की मेकर कोट इलाके में जमू शिनगर नेशनल हाइवेτα पताया जा रहा कि हाथसे के वक्ट मजदूर टनल के अंदर काम कर रहे था और कुछ बाहर टनल के मुहाने पर खड़े थी वहीं हाथसे में सुरंग के सामने खड़े वाहन बुल्डोजर ट्रकों सहीत कई मशीनों को भी नुकसान पहुचा है। को खूनी नाला कहते हैं, मैं आपको बताता हूं इसको खूनी नाला क्या कहते हैं, आप देख सकते हैं, ये नेट जैसी बनी है, क्योंकि अक्सर यहाँ पे शूटिंग स्टोंग आते हैं, जिसकी वज़ा से जो गाड़ियां होती हैं, प्रे टक्रा जाते हैं। तरार ना पड़ जाएं, क्योंकि निर्माना धिन टैनल के पास पहाड से पत्थनों का गिरना आम हैं, ये इतना खतरनाक है कि इसे खूनी दर्रा कहा जाता है। ये मकर कोट का इलाक है, जो रामबन डिस्टिक्ट में पढ़ता है, इसे खूनी नाला कहते हैं। खूनी नाला इसलिए कहते हैं कि अक्सर यहां पे शूटिंग स्टोन और लैंड स्लाइट्स आते हैं, जिसकी वज़ा से कही पर गाड़ियों से टक्रा जाते हैं। यही एक वज़ा देखी होगी आपने कि पिछले के वर्षों से यहां पे नेट लगाए गी थी, जो शूटिंग स्टोन की वज़ा से पूरी तरह तबाह होगी है। यही वज़ा थी कि नाशनल हाईवे अथारिटी अफ इंडिया को लगा कि इस इस इलाके में एक टरनल होनी चाहिए, प्रॉपर टरनल जिसकी वज़ा से शूटिंग स्टोन की वज़ा से कोई गाड़ी को किसी भी वक्त राश्ट्रे जो जमुशनागर का मार गये, उस पे इधर रेस्क्यू आपरेशन के दौरान मजदूरों ने प्रशासम के खिलाफ नारे बादी, मजदूर गुस्से में, उनका आरोप है कि खदरे को लेकर पहले से आभास हो गया, लेकिन इसके बावजूद काम नहीं रोका गया, यह हाथसा नहीं बलकि जान बूचकर की गई लापरवाही है प्रशासन और कंपनी के आधिकारी आरोपो पर चुपी साधे हुए है, हलाकि उनका पूरा फोकस हसे हुए लोगों को निकालने में है, सेना समेत अलग-अलग एजेंसियों की पूरी टीम रेस्क्यू आपरेशन में चुटी हुई है